Students, how are you? I hope you are fine. कैसे हो बच्चों? I hope कि आप ठीक हो, मैं भी ठीक हूँ। So today I am going to teach you how to write E. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि ई कैसे लिखते हैं। इससे पहले मैंने जो जो बताया वो आपने प्रैक्टिस किया है ना? तो चलिए आज हम ई प्रैक्टिस करते हैं कि ई हम कैसे लिखेंगे। स्टेप वन, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम वाइट शीट पे पहले हम प्रैक्टिस करते हैं कि वाइट शीट पे हम कैसे लिखेंगे। तो चलिए वाइट शीट पे हम प्रैक्टिस करते हैं। First we put first dot, then put second dot. ठीक है, जो पहला डॉट हम देंगे उसके ठीक नीचे हम सेकेंड डॉट देंगे। ठीक है, then हम क्या करेंगे, एक लाइन खींचेंगे। ठीक है, we make one straight line, standing line. ठीक है, मैंने स्टैंडिंग लाइन आपको बताया ना। सो हम सबसे पहले स्टैंडिंग लाइन करेंगे, then हम क्या करेंगे, हम अब स्लीपिंग लाइन का यूज़ करेंगे। कौन से लाइन का यूज़ करेंगे? स्लीपिंग लाइन। ठीक है, स्लीपिंग लाइन मैंने बताया ना, तो चलिए हम स्लीपिंग लाइन यूज़ करते हैं। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, हमने तीन स्लीपिंग लाइन का यूज़ किया है। जो हमने स्टैंडिंग लाइन किया था उसी में हमने तीन स्लीपिंग लाइन किया, तो ये क्या बन गया? ई। क्या बन गया? ई, कैपिटल ई। ठीक है, ये क्या बन गया? ई। अब चलिए स्टेप टू में हम इंग्लिश कॉपी में प्रैक्टिस करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले हम स्टैंडिंग लाइन प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, हमें कितने लाइन में लिखना है? तीन लाइन में। भूले तो नहीं हो ना आप लोग? ऊपर से काउंट करिए, वन टू थ्री, हमें तीन लाइन में लिखने हैं। ठीक है, तीन लाइन में जब हम प्रैक्टिस कर लेंगे स्टैंडिंग लाइन, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे ई लिखना। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हो स्लीपिंग लाइन मैंने किया ना, उसके बाद फिर पहला स्लीपिंग लाइन करने के बाद हम क्या करेंगे, दूसरा स्लीपिंग लाइन देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम तीसरा स्लीपिंग लाइन देंगे। ठीक है, जब हम तीन लाइन में, तीनों लाइन में हम तीन स्लीपिंग लाइन देंगे, ठीक है, स्टैंडिंग लाइन में, तो क्या हो जाएगा, वो ई बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ई। जैसा कि आप लोग स्टेप वाइज स्टेप देख रहे हो तो उम्मीद है कि आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि कैसे लिखते हैं। ठीक है, अगर समझ में नहीं आया तो फिर से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, देखिए देखिए, ये क्या है? ई। क्या है? E. Standing line, sleeping line, second sleeping line and third sleeping line. Standing line, first sleeping line, second sleeping line and third sleeping line. क्या बन गया? ई। चलिए अब जूम करके दिखाते हैं। अब आप ऊपर से काउंट करिए कितने लाइन में हमें लिखना है। तीन लाइन में। ओके, ये क्या हो गया? स्टैंडिंग लाइन। अब हमें स्लीपिंग लाइन बनाना है, ठीक है। जैसा कि आप देख रहे हो, ये क्या बन गया? स्लीपिंग लाइन। तो स्लीपिंग लाइन हमने तीन बनाया, तीनों लाइन में हमने अलग अलग तीन स्लीपिंग लाइन बनाए, तो क्या बन गया ये? ई। ठीक है, देखिए फिर से standing line, sleeping line, second sleeping line and third sleeping line. E. मेरे साथ बोलिए E. E for elephant. E for elephant. Elephant means हाथी, जैसा कि आप लोग देखे होंगे, ठीक है। ई फॉर एलिफेंट होता है। So this is your assignment question. So please practice to write E in English notebook. आपको इस ई को अपने इंग्लिश नोटबुक में प्रैक्टिस करने हैं। कम से कम आपको वन पेज लिखना होगा, ठीक है। और उम्मीद है कि आप सुंदर सुंदर और अच्छी हैंडराइटिंग में लिखोगे, है ना, और अच्छे से सीख भी जाओगे। So thank you, stay tune for more educational videos.